Hello and welcome back everyone. दोस्तों, पिछले चार ट्रेडिंग सेशन में मदरसन का शेयर 80 रुपीस से गिर के 67 तक आ गया। तो देखिए 16% की गिरावट इस शेयर में पिछले एक हफ्ते में आ गई है और रिसेंट न्यूज जिसकी वजह से ये शेयर गिरा है वो शायद आपको ऑलरेडी पता होगा। मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूं इस वीडियो को बनाने में। कल ये शेयर गिरा था बड़ी तेजी से और इसका कारण बताया जा रहा था कि प्रमोटर ने ब्लॉक डील के थ्रू अपना लगभग साढ़े तीन परसेंट का स्टेक इस कंपनी में बेचा है। तो लगभग तेईस करोड़ शेयर कल ब्लॉक डील के थ्रू प्रमोटर्स ने बेचे हैं। जापानीज जो प्रमोटर है इस कंपनी में उसने अपना यहां पर लगभग साढ़े तीन परसेंट स्टेक कल बेचा है। तो देखिए प्रमोटर जब भी अपने शेयर्स बेचते हैं ये कभी भी पॉजिटिव सिग्नल नहीं होता, क्योंकि देखिए कंपनी की सबसे ज्यादा खबर, सबसे ज्यादा बिजनेस की नॉलेज किसको होती है? प्रमोटर को होती है। तो अगर प्रमोटर अपने शेयर बेचता है तो ये काफी नेगेटिव माना जाता है। अब देखिए दो साल से ये शेयर कॉन्टिन्यूसली नीचे आ रहा है, वन सेवेंटी फाइव रुपीज से गिर के आज आपको 67 रुपीस पे मिल रहा है। यहाँ पर मेरे पास काफी ज्यादा क्वेरीज आ रही थी कि इस शेयर में क्या करना है। काफी सारे लोगों ने इसको ऊपर के प्राइसेस पर बाय किया हुआ है। अभी थोड़े दिनों पहले भी मैंने इस कंपनी पे एक वीडियो बनाई थी और आपको बताया था मैंने 82 83 का जो लेवल है वो एक सप्लाई जोन है, उसके आसपास आके ये गिर सकता है। तो वही हुआ, देखिए 83 के आसपास आया और वहां से फिर वापस शेयर नीचे आना स्टार्ट हो गया। तो देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस कंपनी में अगर आप फंस गए हो, आप ऊपर के प्राइसेस पे फंस गए हो या फिर शेयर का प्राइस काफी ज्यादा गिर चुका है, आप इसको लेना चाहते हो तो क्या करना है इस शेयर में, ये सारी चीजें हैं जो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। टेक्निकल्स भी डिस्कस करेंगे, फंडामेंटल्स भी डिस्कस करेंगे। एंड में मैं अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर करूंगा, मुझे पर्सनली क्या लगता है इस शेयर के साथ आगे तीन महीने, छह महीने, एक साल में क्या हो सकता है, इसका शेयर का प्राइस यहां से आपको कहां जाता हुआ दिख सकता है। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट करते हुए चलते हैं फटाफट हमारे स्क्रीन पर और स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को।
तो पहले इसके टेक्निकल्स डिस्कस कर लेते हैं। देखिए मैंने वीकली टाइम फ्रेम का इसका चार्ट खोला है, तो अगर आप देखो ये लगभग 2022 के स्टार्टिंग से 166 रुपीज़ से गिरना शुरू हुआ था और आज आपको 67 पर मिल रहा है। तो लगभग 100 रुपये की गिरावट इस शेयर में पिछले सवा साल में आ चुकी है। तो आप देखिए जब भी कोई स्टॉक इतना ज़्यादा गिर रहा होता है तो देखिए डाउन ट्रेंड का स्टॉक बन जाता है, ठीक है। डाउन ट्रेंड का स्टॉक इतनी जल्दी से वापस नहीं आएगा। अगर आप ये सोचो कि ये शेयर काफ़ी ज़्यादा गिर गया है, बहुत सस्ता हो गया है, मैं इसको खरीद लूँ और ये वापस आ जाएगा, इतनी ईजिली नहीं आता। मैं ये नहीं कह रहा वापस नहीं आएगा या नहीं आ सकता, लेकिन अभी भी ये स्टॉक जो है डाउन ट्रेंड का स्टॉक है। और सबसे बड़ी बात ये होती है मार्केट में मोस्टली स्टॉक चलते हैं मार्केट के साथ। अगर मार्केट के सेंटीमेंट खराब है, मार्केट परफॉर्म नहीं कर रही, तो 90% stocks तो वैसे ही परफॉर्म नहीं करते। तो अभी देखिए 2023 में थोड़ी सी मार्केट के सेंटीमेंट्स भी अभी थोड़े से खराब है। रीज़न आपको पता ही है, यूएस में अब देखिए वहाँ कुछ बैंक्स बैंकरप्ट हो गए हैं, रिसेशन वहाँ पे आ गया है, फेड भी जो है अपने इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर चुका है और अभी भी कह रहा है और भी करेगा। तो 2023 जो है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट ईयर रहेगा एटलीस्ट अभी अगले 3-4 महीने। तो उसके बाद क्या होगा वो उसके बाद का उसके बाद ही हम डिस्कस कर पाएंगे। तो देखिए अभी इस 3-4 महीने तो चाहे जितना मर्जी अब देखिए शेयर नीचे आ चुका हो, ऊपर से जितना मर्जी अब ये गिर चुका हो, अभी 3-4 महीने 6 महीने आपको थोड़ा सा ये शेयर परेशान करेगा। तो यहां से अगर ये थोड़ा और भी गिर जाए, ये देखिए 2020 का कोरोना का लेवल है 37 रुपीज का, यहां तक भी आ जाए तो मुझे इसमें कोई सरप्राइज नहीं होगा। तो जब देखिए स्टॉक डाउन ट्रेंड में होता है वो कहीं भी जा सकता है, कितना भी गिर सकता है। ऐसे ही जब स्टॉक अप ट्रेंड में होता है, जब एक बुल रन चल रहा होता है, तब मार्केट के सेंटिमेंट्स उस स्टॉक को कहीं भी ले जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर मार्केट क्या है, कुछ रिस्पेक्ट नहीं करती कोई शेयर की क्या फेयर वैल्यू है। यहाँ आपको स्टॉक के प्राइसेस बहुत ज्यादा अंडर वैल्यूड भी मिल जाते हैं, ओवर वैल्यूड भी मिल जाते हैं। तो देखिए टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे अगर हम एक ओपिनियन बनाए तो तीन छह महीने अभी भी प्रेशर रहेगा। जितनी बार भी स्टॉक ऊपर उठेगा सेलर इसको फिर से सेल करके नीचे ले आएगा। तीन महीने छह महीने निकल जाते हैं, उसके बाद देखिए मार्केट, हमारी मार्केट डेढ़ साल हो गया, डेढ़ साल से कहीं नहीं गया, डेढ़ साल से मार्केट ने परफॉर्म नहीं किया। अब मुझे ऐसा लग रहा है अगले छह महीने अगर मार्केट परफॉर्म नहीं करती तो ये बहुत हो जाएगा। दो साल की कंसोलिडेशन बहुत होती है, उसके बाद से मुझे, उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है फिर से अच्छी एक नई रैली स्टार्ट हो सकती है। तो तीन छह महीने थोड़ा सा दबाव रहेगा इस शेयर के अंदर। अगर आपने देखिए ऊपर के प्राइसेस पे भी बाय किया हुआ है, अभी आप फिलहाल इसको होल्ड करके रखो। अगर बाय करना है, एवरेज करना है या नई एंट्री करनी है, एटलीस्ट चार पांच महीने छह महीने रुको। जब सेंटिमेंट सुधरेंगे मैं फिर से वीडियोस बनाऊंगा, फिर से इसी शेयर को कवर करूंगा, तब मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा कि अब सेंटिमेंट ठीक है, अब आप इस शेयर में एंट्री कर सकते हो। चलिए अब फटाफट फंडामेंटल्स भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए फंडामेंटली 45,000 करोड़ की कंपनी है ये, मार्केट कैप इसकी 45,000 लगभग 46,000 करोड़ है, तो अच्छी खासी कंपनी है, एक बहुत बड़ी कंपनी है ये, छोटी मोटी कंपनी नहीं है। स्टॉक पीई यहाँ इसका 45 का है, अभी कॉम्पिटिटर से कंपेयर करेंगे तो हमें समझ आ जाएगा कि एक्सपेंसिव है या सस्ता है। डेट टू इक्विटी 0.6 है, बहुत ज्यादा डेट नहीं है कंपनी के ऊपर। यहाँ पर इंटरेस्ट कवरेज रेशियो थोड़ी सी कम लग रही है मुझे, 4 की इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है, तो डेट भी देखिए अच्छा खासा है इस कंपनी के ऊपर, लेकिन प्रमोटर ने यहाँ पे अपना कुछ ज्यादा स्टेक प्लेज नहीं किया हुआ है, सिर्फ वन परसेंट ही प्रमोटर का स्टेक यहाँ पर प्लेज्ड है। ठीक है, आप फटाफट इसके वैल्यूएशंस को कंपेयर कर लेते हैं। वैल्यूएशन वाइज देखें तो सबसे नेगेटिव चीज जो मुझे स्टॉक में लगती है वो है इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत कम है, आठ परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। बाकी जितने भी देखिए इसके पीयर्स हैं सबके रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अच्छे खासे नंबर हैं, डबल डिजिट में, किसी का थर्टीन है, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी नाइन, फोर्टीन, तो रिटर्न ये थोड़ा कम अर्न कर रही है और पीई मल्टीपल भी इसका फोर्टी फाइव है, तो अच्छी वैल्यूएशन पे अभी भी मिल रहा है। काफी ज्यादा गिर चुका है स्टॉक, उसके बावजूद भी अभी भी ये वैल्यूएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सस्ता नहीं है अभी भी ये शेयर। रिसेंट अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स जो थे वो काफी अच्छे थे। प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर का स्टेक यहाँ 68.16 है। इसमें से आप मान सकते हो कि ये जो जापानीज इनका प्रमोटर है सुमिटोमो वायरिंग, इसने यहाँ पर लगभग अपनी साढ़े तीन परसेंट की होल्डिंग यहाँ पर सेल करी है, जिसकी वजह से कल ये शेयर दस परसेंट गिरा था। तो देखिए फंडामेंटली कंपनी देखिए ठीक है, अच्छा बिजनेस है, लेकिन अभी भी ये आपको एक एक्सपेंसिव प्राइस पर मिल रही है। मेरे हिसाब से अभी भी वैल्यूएशन जो है इस कंपनी के सस्ती नहीं है, अभी भी ये शेयर बहुत ज्यादा गिर चुका है, उसके बावजूद भी मुझे ऐसा लगता है ये अभी भी एक प्रीमियम पर ट्रेड कर रही है। तो चलिए कंक्लूजन पे पहुंचते हैं, इस शेयर में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो अगले तीन महीने, छह महीने या साल भर के लिए। देखिए अगर आप ऊपर के प्राइसेस पे फंसे हुए हो तो होल्ड करके रखो, आप ज्यादा कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। एवरेज अभी मत करो, अब एटलीस्ट तीन से छह महीने रुको, तीन से छह महीने इसको कंसोलिडेट करने दो। अभी भी देखिए शेयर जो है अभी भी डाउन ट्रेंड के, अभी मार्केट के सेंटिमेंट्स भी थोड़े से खराब है। तीन से छह महीने निकल जाएंगे, मार्केट के सेंटिमेंट्स भी सुधर जाएंगे। जो भी इंटरेस्ट रेट जो इंक्रीज हो रहे हैं यूएस में, इंडिया में, हर जगह, जो इनका इंपैक्ट आना होगा वो अगले तीन महीने छह महीने में आ जाएगा। अब हमारी मार्केट ने देखिए डेढ़ साल से परफॉर्म नहीं किया है, तीन महीने छह महीने और कंसोलिडेट कर लेगी तो उसके बाद मार्केट के सेंटिमेंट सुधर जाएंगे। और एक बार मार्केट के सेंटिमेंट सुधरते हैं तो फिर हर टाइप की company, small cap, mid cap, large cap, सभी में एक साथ रैली आती है। तो वो एक अच्छा समय होगा इसको एवरेज करने का या फिर इसमें एक फ्रेश एंट्री करने का।